हाय व्यूअर्स, कैसे आप अपने mobile से internet banking के लिए अकाउंट रजिस्टर कर सकते हो। यूज़र आईडी एंड पासवर्ड के लिए आपको bank पे जाने की कोई ज़रूरत नहीं। इसके लिए आप इस video को पूरा लास्ट तक देखिएगा। मैं आपको पूरा डिटेल के साथ क्लियरली दिखाऊंगा नेट बैंकिंग कैसे किया जाता है। तो व्यूअर्स, आप अपने mobile पे गूगल क्रोम ऐप्स ओपन कीजिएगा। फिर आप सर्च बॉक्स में टाइप कीजिए SBI। इसके बाद आप सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद आप देखिएगा सबसे पहले जो लिंक आता है वेबसाइट का link State Bank of India, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने SBI का ऑफिशियल पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए पर्सनल बैंकिंग लिखा रहेगा। यहाँ पे लॉगिन बटन पर आप क्लिक कर दीजिए। लॉगिन बटन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे कंटिन्यू टू लॉगिन लिखा रहेगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। फिर आपके सामने यूज़र आईडी एंड पासवर्ड के लिए ऑप्शन यहाँ पे शो करेगा। फिर आप स्क्रॉल कीजिएगा। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे नीचे लिखा रहेगा new user register here and activate, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। फिर आपके सामने एक मैसेज शो करेगा, आप सिंपली ओके बटन पर क्लिक कर दीजिए। फिर आप यहाँ पे सिंपली लिखा रहेगा न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन, आप यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे देखिए नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए। फिर आपके सामने new user registration form open हो जाएगा। आप यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर दीजिएगा। इसके बाद आप CIF number दीजिएगा। CIF number is available in your passbook and और स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट। अपना पासबुक पे CIF number रहेगा, उसी नंबर यहाँ पे दे दीजिएगा। उसके बाद ब्रांच कोड दीजिएगा। Branch code please enter 5 digit branch code. आप 5 डिजिट वाला ब्रांच कोड यहाँ पे दीजिएगा। अगर आपका 3 डिजिट का ब्रांच कोड है तो पहले आप 2 0 लगा दीजिएगा, उसके बाद अपना ब्रांच कोड दे दीजिएगा, यानी टोटल 5 डिजिट ब्रांच कोड होना चाहिए। फिर आप यहाँ पे कंट्री सिलेक्ट कीजिएगा। इसके बाद आप यहाँ से रजिस्टर मोबाइल नंबर दीजिएगा। फैसिलिटी रिक्वायर्ड पर सिलेक्ट ट्रांजैक्शन राइट यहाँ पे आप सिलेक्ट कीजिएगा। फिर यहाँ पे लिखा रहेगा फुल ट्रांजैक्शन राइट, ये सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आप यहाँ पे अपना कैप्चा दीजिएगा, ये कैप्चा यहाँ पे टाइप कर दीजिएगा। फिर सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर पे OTP जाएगा, उसी OTP को आप यहाँ पे दे दीजिएगा। अगर OTP नहीं गया तो आप नीचे लिखा है क्लिक है टू रिसेंड OTP, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। OTP देने के बाद आप कंफर्म बटन पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपके सामने इंटरनेट बैंकिंग का रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे लिखा रहेगा देखिए I have my ATM card. अगर आपके पास ATM card है तो bank पे विजिट करने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आपके पास ATM card नहीं है तो bank से आप विजिट करना पड़ेगा यूज़र आईडी एंड पासवर्ड के लिए। तो यहाँ से ATM card select करने के बाद आप कंफर्म बटन पर क्लिक कर दीजिएगा।
फिर आपके सामने यहाँ पे कार्ड डिटेल्स शो करेगा। ATM card details यहाँ पे देख लीजिएगा कौन सा कार्ड एक्टिवेट है आपका। के नीचे मेरा दूसरा कार्ड है वो क्लोज हो चुका है। फिर यहाँ से अपना ATM card select कर लीजिए, फिर कंफर्म बटन पर क्लिक कर दीजिए। कंफर्म बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने डेबिट कार्ड का वैलिडेशन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप मंथ दीजिएगा, ईयर दीजिएगा, कार्ड होल्डर का नेम दीजिएगा। इसके बाद आप पिन नंबर दीजिएगा एंड कैप्चा दीजिएगा। फिर आप प्रोसीड बटन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपका कार्ड वैलिडेशन पेज सक्सेस हो जाएगा। यहाँ पे सेव दिखा रहा है, आप सेव मत कीजिएगा, नेवर कर दीजिए। फिर आप यहाँ से अपना permanent login user name set कीजिएगा एंड पासवर्ड भी सेट कर दीजिएगा। यूज़र नेम एंड पासवर्ड देने के बाद आप नीचे देखिए I have read terms and condition checkbox पर टिक कर लीजिएगा। आप केयरफुली यह सब फिलअप करने के बाद आप नीचे देखिए सबमिट बटन है, सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद आपका ये इंटरनेट बैंकिंग रजिस्टर सक्सेसफुली हो जाएगा। देखिए यहाँ पे लिखा है successfully register for internet banking. इसके बाद आप ये पेज क्लोज कर दीजिए। इसके बाद आपका एक अकाउंट ओपन हो जाएगा। फिर आप यहाँ से अपना प्रोफाइल पासवर्ड सेट कीजिएगा। तो प्रोफाइल पासवर्ड कब ज़रूरत पड़ता है, जब भी आप कोई भी ट्रांजैक्शन करेंगे तभी प्रोफाइल पासवर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ से आप अपना प्रोफाइल पासवर्ड सेट कर लीजिएगा। अपना पासवर्ड सेट करने के बाद आप यहाँ पे सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद अपना प्रोफाइल पासवर्ड सक्सेसफुली सेट हो जाएगा। इसके बाद आप go to account summary page पर चले जाइए, अपना अकाउंट एंड बैलेंस चेक कर लीजिए। उसके बाद दोबारा आपके सामने लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप अपना यूज़र नेम दीजिएगा, इसके बाद पासवर्ड यहाँ पे दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे enter the text as shown in the image यानी कैप्चा दीजिएगा। ये कैप्चा आप यहाँ पे टाइप कर दीजिएगा। फिर आप लॉगिन बटन पर क्लिक कर दीजिए। और फ्रेंड, आप अपने मोबाइल पे इनो SBI apps install कर लीजिएगा एंड इसी इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र आईडी एंड पासवर्ड से इनो SBI apps register कर लीजिएगा। एंड कैसे आप YONO SBI apps newly register कर सकते हैं, इसके लिए मेरा अलग से video है, इसी video के नीचे लिंक दिया हुआ है, आप देख लीजिएगा। और फ्रेंड्स, अगर इस video को अच्छे लगे तो video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा एंड मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.